हेलो दोस्तो, गोड मॉर्निंग, कैसे हैं, आप सब आसा करती हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ दोस्तो, और अभी मैं चल रही हूँ खाना बनाने, और आज दिन है सनीवार, और आज है तारिक चार, तो आज गाउं में फिर से जाना है, दोस् मैंने ब्लोग खतम कर दिया था, सुभा चार बजे गए थी, और आई थी करीब पांच या साड़े पांच बजे लोट कर आई थी, और अभी फिर जाना है, लेकिन दोभेर में जाना है, मतलब जब माडो पड़ेगा तब जाना है, तो उससे पहले मैं अपना काम खतम कर ले बहुत ज़्यादा तो मेरा देख सकते हैं आप लोग, ये ब्रो है नहीं लेकिन फिर भी थोड़ा सा सेट कर वा लूँगी, और चलिए, लाइट जो है रात से बिलकुल से आ ही नहीं रही है, इतना ज़्यादा परेसानी हुई है रात भर दोस्तों, कि मैं क्या बताओ, सार सारा रात मतलब हम लोग सोए नहीं है, कि रात भर मतलब छट पर थे, मच्छर की वज़ा से बिलकुल से सो नहीं पाए, एक मच्छर दानी था तो उसमें बच्चों लोगों को सुला दिया था और दूसरे मच्छर दानी नहीं था, इसलिए हम लोगों को बहुत सारे मच्छ खूब काटा और रात भर बिल्कुल से नीन नहीं आया सारा रात मतलब हम लोगों का ऐसे ही बीत गया बैठे बैठे ही तो इस समय थोड़ा सा सीर जो है भारी भारी सा लग रहा है ऐसा मन हो रहा कि बस अब थोड़ा सा आराम कर ले लिए तो यहां पे दोस्तों में मसाला बनाओंगी और चावल और रोटी तो इसको मैं पीस लेती हूँ उसके बाद में तैयार होने चली आई थी दोस्तों बताई थी ना कि माड़ो पड़े गास तो यहां पे मैं रेडी हो रही हूँ और रेडी हो करके जाओंगी गाओं में वहां पे भी मुझे दो घंटे एक अभी रहती हूँ ना मतलब क्रीम पौडर सिंदूर विंदी वही मेकम मेरा बाहर जाने का भी रहता है अभी मैं तैयार हो चुकी हूँ दोस्तों बस निकल रहे हूँ वहां के लिए बिदम से ये देखिए येलो साड़ी मैंने पहन लिया है तो यहां पे सब लोग अफोटू निकलू आ रहे हैं और देखिए सब लोग येलो साड़ी पहने हुए हैं आज हल्दी का रसम है ना तो इसी लिए सब लोग येलो साड़ी पहने हुए हैं और वहां पे देखिए दीदी और भाईया बैठे हुए हैं मडवा पढ़ रहा है जो मडवा परता है ना तो वो मडवा पर रहा है और यहाँ पर देखिए यह सब मेरी ननत बैटियां लगती हैं और यहाँ पर सब लोग जिठानी दिवरानी सब लोग लगती हैं यहाँ पर बैठी हुई है और गर्मी से हालत जो है बहुत ज़्यादा खराब है और अमा भी और मैं वीडियो पना रही हूँ पीछे से तो देख सके और माडो का भी ये रसम है दोस्तों देखे ये हाँ पे हल्दी पिसाई हो रही है साथ सुहागन मिलकर हल्दी है जो है फिस्ती है जो दूले को लगेगा है अरुच अर्चा। और अभी बन रही है साम वाली चाय तो आईए आप लोग भी हमारे साथ चाय पीजी और मैं घर पे दोपहर में ही आ गई थी दोस्तों तो यहाँ पे देखिए हजबन जी फिर से चाय बना रहे हैं क्योंकि बाहर और लोग भी आजगोए हैं मैं तीन कप चाय बाहर भेज दी थी लेकिन और भी आ रहे हैं गेस्ट लोग भी आ गए थे जो थे वो तो पी लिए उ जाड़े छे और बहुत ज्यादा गर्मी थी दोपहर में और वहां से आने के बाद दोस्तों मैं घंटे के लिए सो गई थी एक क्या दो घंटे में सोई पूरा रात जब ना सोए रहो तो दिमाग भी काम नहीं करता है और मेरा जो है आख सीर जो बहुत ज्यादा भारी-भा हो रहा था तो मैं दो घंटे सो गई थी दोस्तों उसके बाद उठी तो पूरा घर में जाड़ू और साम का गाम होता है वह मैंने किया और चाय भी हम लोगों ने बना करके पी लिया बाकी और लोग जो आ रहे है उनके लिए फिर से हाजबन जी चाय बना रहे हैं तो अपने नात रिस्तेदार में वीडियो जरूर सियर करा करिए हमारी ताकि उनको हो सकता है मेरी वीडियो अच्छी लगे प्लीज दोस्तों इकना तो सपोर्ट आप लोग करी सकते हैं यहीं तक था देखिए ननद लोग आ रही है आओ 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 तो देखिए दोस्तों दीदी कृण आओ भाए लोगे लोगे यहास submit ti दोस्तों मिलते हैं कच्छी सी वीडियो के साथ लिए नद अई बाए जो में आ गई ती तो चलिए आज का ब्लोग यही तक मिलते हैं कच्छी सी वीडियो के साथ अज तब तक के लिए बाए बाइ बाइ